13 दिसम्बर को राज्य सभा में राश्रिय जनता दल के मनोच कमार ने स्मृति राणी से पीरियड लीव पर एक सवाल किया उन्होंने पूछा बिहार पीरियड लीव देने वाला पहला राज्य था लेकिन क्या आप सरकार पीरियड की छुट्टी के लिए कोई कानून बनाने पर विचार कर दही है या नहीं इसका जवाब देते हुए केंद्रिय मंद्री इसमृति राणी ने कहा कि पीरियड कोई रुकावट नहीं है और इसके लिए महिलाओ को पीरियड पैड लीव लेने की कोई जरूरत नहीं है आगे सुरती राणी ने कहा पीरियड और पीरियड साइकल कोई पादा नहीं है ये महिलाओं के जीवन का एक हिस्सा है, आज महिलाओं जादा से जादा आर्थिक अवसरों का विकल्प चुन रही है, मैं इस पर सिर्फ अपना व्यक्तिकत विचार रखूंगी, मैं कहना चाहती हूं, हमें ऐसे मुद्दों का प्रिस्ताव ही करना चाहिए, जहां महिलाओं क किसी तरह से समान अवसर से वनशिक किया जाता है, मैं खुद एक महिला हूं, इसलिए मैं खहना चाहती हूं कि पीरियट्स कोई बादा नहीं है, ये एक महिलाओं की जीवन यात्रा का स्वभावेक इस्सा है, साथी मनोध जान इस मृतियरानी से ये भी पूछा कि सरकार सैन में इस्तमाल होने वाले केमिकल को रोपने के लिए कोई विचार कर रही है या नहीं, इस पर स्मृतियरानी ने जवाब दिया कि ये सब चीजे महिला और बाल विकास मंतराले के दायरे में नहीं आती है, इस सवाल मैनुफेक्ट्रिंग से चुड़ा हुआ है, बतादे इस स पहले भी लोकसवा में 8 दिसम्बर को कॉंग्रेस सांसत शशी खरूर ने भी पेड लीव पर स्मृतियरानी से सवाल किया था, उन्होंने पूछा क्या सरकार ने सबी वर्फ्लेस के लिए प्रावधान जरूरी करने पर विचार किया या नहीं, इसके जवाब में स्मृतियर समस्या को दवा से कंट्रोल किया जाता है, सबी वर्फ्लेस के लिए पैड पीरियड लीव जरूरी करने का कोई प्रस्ताव फिलाल सरकार के विचारा भी नहीं है, पतादे स्मृतियरानी ने जो पीरियड पैड लीव पर बयान दिया, इस बयान के समठ्खन में कंग्ना रा आगे कंग्ना ने ये भी लिखा कि जब तक कि किसी भी महिला के लिए कोई स्पेशल मेडिकल कंडिशन ना हो, महिलाओ को पीरियड के लिए पैड लीव की जरूरत नहीं है, आप लीज इस बात को समझने की कोशिश कीजिए, पीरियड की कोई बिमारी या फिर कोई चाहिए या नहीं, इस पर आपकी क्या राया है, आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, बाकिदेश और दनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए दीनगरी न्यूस, मैं सर्देका मनुहर आपके साथ शक्रिया